हेलो एवरीवन, मैं सुप्रिया और स्वागत है आपका मेरी किचन में। तो आज की रेसिपी है हमारी tomato soup, जो कि बहुत ही यमी है। इसे हम सर्दियों में पीना ज़्यादा पसंद करते हैं। tomato soup बूढ़े हो या बच्चे हो, ये सभी पी सकते हैं। तो आज मैं tomato soup की जो रेसिपी लाई हूँ ना, वो बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल है। अक्सर हम घर में ट्राई करते हैं और हमसे बनती नहीं है तो हम ऑर्डर करते हैं। लेकिन आइए आज की रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, जो बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल है। तो इसके लिए लिया है मैंने पाँच टमाटर। मैंने टमाटर बिल्कुल फ्रेश लिए हुए हैं और इनको चार पीस में काट लिए हूँ। तो इन टमाटरों को मैंने काट लिया हुआ है और एक जार में रखूँगी। आप किसी भी बर्तन में रख सकते हैं, मैं इलेक्ट्रिक बॉल में रख रही हूँ। और टमाटर में मैं थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी। पानी हम ज़्यादा ऐड नहीं करेंगे, हल्का ही डालेंगे पानी। और इसके ढक्कन को मैं लगा दूँगी और करीब 10 मिनट के लिए बॉयल होने के लिए छोड़ दूँगी। हमें इसे पूरी तरह से बॉयल नहीं करना है। आफ्टर टेन मिनट हम चेक करते हैं, टमाटर हमारा बिल्कुल गल चुका है। तो अब हम इसे ब्लेंड करेंगे। तो मैंने इसे जार में डाल दिया हुआ है और मैं इसे ब्लेंड कर लूँगी। तो पेस्ट मेरा बिल्कुल बन के तैयार है। तो आइए मैं इसे स्ट्रेन कर लेती हूँ। तो क्या करते हैं ना, हम बड़े से छन्ने में टमाटर की प्यूरी को डाल लेते हैं और इसे छान लेते हैं। तो क्या होती है ना, इसके अंदर जो भी छिलके हो या टोमेटो के बीज हो, ये सब निकल जाते हैं। तो tomato soup तो वैसे भी बहुत अच्छा बनने लगता है। तो हम इसे सारे छिलकों को स्टैंड कर लेते हैं। देख सकते हैं टमाटर के रस जो हैं सारे बॉल में निकल चुके हैं, इसीलिए मैंने इसे स्ट्रेन कर लिया। तो हमने इसे पूरी तरह से स्ट्रेन कर लिया है। तो आइए अब हम इसे बनाते हैं। तो कढ़ाई मेरी बिल्कुल गर्म है, तो मैं इसमें हाफ टेबल स्पून बटर डाल रही हूँ, दो लवंग डालूँगी, दो तेज़पत्ता ऐड करेंगे और इनको थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे, हल्का ही फ्राई करेंगे। उसके बाद टोमेटो प्यूरी को मैंने ऐड कर दिया। थोड़ा सा हम इसमें पानी डाल लेंगे, क्वांटिटी आप देख लेंगे। हम इसमें एक कप पानी डाल रहे हैं। पाँच टमाटर में कम से कम हम तीन कप सूप तैयार कर सकते हैं। तो एक कप एक कप मैंने पानी ऐड कर लिया और इसे मैं पाँच मिनट के लिए बॉयल होने दूँगी। बॉयल होने से क्या होता है कि टमाटर मेरा अच्छी तरह से पक जाता है। और क्या है ना कि रेस्टोरेंट में जब भी हम सूप पीते हैं तो हमें पसंद आती है, तो वो और कुछ नहीं, उसमें क्या करते हैं वह कॉर्नफ्लोर देते हैं। तो हम क्या वो करते हैं, एक चम्मच कॉर्नफ्लोर को हल्के से पानी में इसे घोल लेते हैं और इस घोल को हम tomato soup में मिला देंगे। इसी, इसको मिलाने से क्या होती है ना कि tomato soup मेरी बिल्कुल गाढ़ी हो जाती है, बाकी कुछ नहीं। हल्का सा मैंने सॉल्ट डाल दिया टेस्ट के लिए, थोड़ा सा ब्लैक पेपर डाले। ब्लैक पेपर ऐड करना ज़रूरी है क्योंकि क्या है, tomato soup में ना ब्लैक पेपर से टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है।
तो हमने कॉर्नफ्लोर के लिक्विड को मिक्स कर दिया। यही है उनकी एक ट्रिक और बाकी कुछ नहीं, हम घर पे ही रेस्टोरेंट स्टाइल सूप बना सकते हैं। तो लीजिए मेरी सूप बनके बिल्कुल यमी वाली रेडी है। तो अब मैं इसे सर्व करूँगी। देख सकते हैं ना tomato soup कितना यमी लग रहा है और बिल्कुल टेस्टी है। ये सर्व के लिए बिल्कुल रेडी है। तो आप अपने घर में आए फैमिली मेम्बर को या ख़ुद में बिल्कुल बना के शेयर कीजिए। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए और नीचे दिए गए प्रेस बेल आइकन को ज़रूर दबा लें ताकि मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपके तक ज़रूर पहुंच पाए। और कमेंट ज़रूर कीजिए और लाइक कीजिए, क्योंकि आपके एक लाइक से मुझे बहुत मोटिवेशन मिलता है ताकि मैं आगे की रेसिपी आपके साथ शेयर कर सकूं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। Thank you, thank you for watching my video.